हेलो दोस्तों, पिछले हफ्ते से मार्केट में हमें बहुत ही भारी गिरावट देखने को मिल रही है। मार्केट में सेलिंग का प्रेशर बढ़ रहा है because of Iran and Israel geopolitical tension. बहुत ही फॉरेन इन्वेस्टर्स ऐसे हैं जो इंडिया में सेलिंग करके चाइना में इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि रिसेंटली चाइना ने स्टिमुलस पैकेज भी अनाउंस किया है और जिसकी वजह से F I S Indian market से पैसा निकल रहे हैं और चाइना में इन्वेस्ट कर रहे हैं। ऑल्सो क्रूड ऑयल की प्राइजेस भी बढ़ रहे हैं और इसका इम्पैक्ट हमें इंटरनेशनल और इंडियन मार्केट में भी देखने को मिल रहा है। और इन सभी के चक्कर में मार्केट में जो अच्छी कंपनीज है उनमें भी भारी गिरावट हो रही है और जो बुरी कंपनीज है, वीक फंडामेंटल्स है, वो भी गिर रहे हैं। लेकिन जब ये सिचुएशन स्टेबल होगी और हालत सुधर जाते हैं तो जो अच्छी कंपनीज है वो जल्द ही रिकवर होती है और जो अच्छी कंपनीज नहीं है उन्हें ऊपर आने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं। तो यही एक अच्छा टाइम होता है अपने फेवरेट स्टॉक्स को सस्ते दाम में या फिर अच्छे डिस्काउंट में खरीदने का। और अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, आपको पता ही होगा कि मार्केट कुछ रीजन से बहुत ज़्यादा गिरता है तो हालात सुधरते ही थ्री और फोर मंथ में ही उसमें अच्छी रिकवरी हमें देखने को मिलती है। तो ऐसे टाइम में इन्वेस्ट करके आप अच्छे प्रॉफिट्स भी जनरेट कर सकते हैं। और अभी के टाइम में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को बहुत ही बड़ी मार्केट में अपॉर्चुनिटी भी मिल रही है अपने पसंदीदा शेयर्स को डिस्काउंट प्राइस में खरीदने की। लेकिन उसमें भी आपको बड़े रिस्क लेना पड़ेगा, क्योंकि अगर ईरान और इसराइल के जो भी जियोपॉलिटिकल टेंशन है वो बढ़ते हैं तो मार्केट में हमें और भी गिरावट देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है तो जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज है उनमें आप बाय ऑन डिप्स भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बने रहिए आज के इस वीडियो में एंड तक, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बेस्ट ऐसे ही स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स वाले स्मॉल कैप कंपनीज को आपके साथ शेयर करना चाहते हैं जो more than thirty percent discounted price पे अभी के टाइम में अवेलेबल है। और, और भी फॉलिंग होती है इन कंपनीज के स्टॉक प्राइस में, तो आप इनमें बाय ऑन डिप्स भी जरूर कर सकते हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए और एंड तक जरूर बने रहिए। और हमारे चैनल से नए जुड़े हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। और आज की इस वीडियो की फर्स्ट कंपनी डिफेंस सेक्टर से रिलेट करती है और कंपनी का नाम है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। ये कंपनी डिफेंस सेक्टर के लिए एयरक्राफ्ट एंड हेलीकॉप्टर्स का मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस करती है और एयरक्राफ्ट एंड हेलीकॉप्टर्स का ये company repairing and maintenance services भी ऑफर करती है। बहुत ही futuristic high demanding business model है इस कंपनी का। और two lakh seventy nine thousand two hundred fourteen crore market cap वाले एक लार्ज कैप टाइप की कंपनी है जिनमें इन्वेस्टमेंट करना हाईली रिस्की नहीं है। और स्टॉक पी है इनका थर्टी फोर के अराउंड और इंडस्ट्रियल पी है सेवेंटी वन के अराउंड, यानी कि इंडस्ट्रियल पी से बहुत ही लो पी पे कंपनी का स्टॉक प्राइस अवेलेबल है, यानी कि रीजनेबल वैल्यूएशन पे यहाँ पे कंपनी का स्टॉक प्राइस अवेलेबल है। प्रॉफिट रेशियोज कंपनी के ट्वेंटी एट परसेंट से ज़्यादा है और बाकी के फंडामेंटल्स आप स्क्रीन पे जरूर चेकआउट कर सकते हैं। और करंट प्राइस की बात करें तो अभी के टाइम में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का stock price four thousand one hundred seventy five rupees के अराउंड ट्रेड कर रहा है और आज के दिन हमें इस कंपनी के स्टॉक प्राइस में लगभग टू परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। और पास्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले एक साल में इस कंपनी ने वन हंड्रेड सेवेंटीन परसेंट तक के रिटर्न्स, वहीं पिछले फाइव ईयर्स में वन थाउजेंड सिक्सटी परसेंट तक के मल्टीबैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर्ड किए हैं। और कंपनी ने five thousand five hundred fifty two rupees का ऑल टाइम हाई बनाया था और अपने ऑल टाइम हाई से लगभग ट्वेंटी फाइव परसेंट के बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड प्राइस पे कंपनी का स्टॉक प्राइस अवेलेबल है। तो यहाँ पे करंट प्राइस पे इस कंपनी में फ्रेश एंट्री जरूर की जा सकती है क्योंकि कंपनी का वैल्यूएशन भी चीप एंड अट्रैक्टिव है।
और अगर इस कंपनी के स्टॉक प्राइस में और भी गिरावट होती है तो आप इस कंपनी में बाय ऑन डिप्स भी जरूर कर सकते हैं, क्योंकि इस कंपनी का बिजनेस मॉडल फ्यूचर ओरिएंटेड है जो आपको मल्टी बैगर रिटर्न्स कमाने के लिए हेल्प कर सकते हैं। वीडियो की सेकंड कंपनी भी डिफेंस सेक्टर से रिलेट करती है और शिपयार्ड कंपनी है इंडिया की, और हम बात कर रहे हैं Mazagon dock ship builders limited के बारे में। एक शिप बिल्डिंग कंपनी भी है जिसने अभी तक 801 वेसल्स को कंस्ट्रक्ट किया है, जिसमें warships, submarines, cargo, passenger ships and offshore platform जैसे कई प्रोडक्ट्स इंक्लूड है और एडवांस डिस्ट्रॉयर से लेकर मिसाइल बोट तक कई सारे प्रोडक्ट्स ये कंपनी ऑफर करती है। और ओनली 78,949 करोड़ मार्केट कैप वाली ये भी एक लार्ज कैप टाइप की कंपनी है। वैल्यूएशन देखा जाए तो स्टॉक भी 34 के अराउंड है और इंडस्ट्रियल भी 35 के अराउंड है, यानी कि इस कंपनी का वैल्यूएशन भी रीजनेबल है। और बाकी के फंडामेंटल्स भी कंपनी के बहुत ही बढ़िया है, जहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो जीरो का है, यानी कि कंपनी टोटली डेट फ्री है। ऑल्सो ग्रोथ परफॉर्मेंस देखा जाए तो पिछले थ्री ईयर्स में कंपनी का सेल्स 33% के सीएजीआर रेट से, प्रॉफिट 47% के सीएजीआर रेट से और स्टॉक प्राइस 150% के सीएजीआर रेट से इंक्रीज हुआ है, यानी कि एक्सेलेंट ग्रोथ हमें इस कंपनी में देखने को मिल रही है और फाइनेंशियली भी ये कंपनी स्ट्रांग ही है। और करंट प्राइस की बात करें तो अभी के टाइम में Mazagon dock ship builders limited का स्टॉक प्राइस 3913 रुपीज के अराउंड ट्रेड कर रहा है और आज के दिन हमें इस कंपनी के स्टॉक प्राइस में 4% की भारी गिरावट देखने को मिली है। और पास्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले एक साल में इस कंपनी ने 88% तक के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर्ड किए हैं और कंपनी रिसेंटली 2020 में ही स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हुई थी। जब से लिस्ट हुई है तब से अपने इन्वेस्टर्स को 2226% तक के मल्टीबैगर रिटर्न्स भी डिलीवर्ड कर चुकी है। और इस कंपनी ने 5744 रुपीज का ऑल टाइम हाई बनाया था और अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 32% के बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड प्राइस पे कंपनी का स्टॉक प्राइस अवेलेबल है। तो इस कंपनी में भी आप करंट प्राइस पे फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। वीडियो की थर्ड कंपनी रेलवे सेक्टर से रिलेट करती है और रेलवे कंस्ट्रक्शन कंपनी है जिसका नाम है आयरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड। यह एक integrated engineering and construction PSU specialised company है जो large and technically complex infrastructure projects में इन्वॉल्व है वेरियस सेक्टर्स में जैसे कि रेलवे एंड हाईवे। और करंटली कंपनी का ऑर्डर बुक भी बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है 26,034 करोड़ के अराउंड, जो कंपनी के मार्केट कैप से भी ज्यादा है। और करंटली इनका मार्केट कैप है 19,525 करोड़ के अराउंड, यानी कि एक मिड कैप टाइप की कंपनी है जिसका वैल्यूएशन देखा जाए तो स्टॉक पी ट्वेंटी के अराउंड और इंडस्ट्रियल पी ट्वेंटी फोर के अराउंड है, यानी कि चीप एंड रीजनेबल वैल्यूएशन पे इस कंपनी का स्टॉक प्राइस भी अभी के टाइम में अवेलेबल है। तो यहाँ पे करंट प्राइस पे इस कंपनी में भी आप फ्रेश एंट्री कर सकते हैं क्योंकि ये कंपनी फंडामेंटली भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, जिसके फंडामेंटल्स आप स्क्रीन पे जरूर चेकआउट कर सकते हैं। और ग्रोथ परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले थ्री इयर्स में कंपनी का सेल्स 32% के सीएजीआर रेट से, प्रॉफिट 33% के सीएजीआर रेट से, वही स्टॉक प्राइस 67% तक के सीएजीआर रेट से इंक्रीज हुआ है, यानी कि एक्सीलेंट ग्रोथ हमें कंपनी में देखने को मिल रही है। और ऑल देखा जाए तो आयरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड एक fundamentally and financially strong company है जिसका स्टॉक प्राइस अभी के टाइम में टू हंड्रेड सिक्स रुपीज के अराउंड ट्रेड कर रहा है और आज के दिन ही हमें इस कंपनी के स्टॉक प्राइस में 5.15% तक की भारी गिरावट देखने को मिली है। और पास्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले एक साल में इस कंपनी ने 55% तक के रिटर्न्स और पिछले फाइव इयर्स में 444% तक के मल्टीबैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर्ड किए हैं।
और थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स रुपीज़ का इस कंपनी ने ऑल टाइम हाई बनाया था और अपने ऑल टाइम हाई से लगभग थर्टी एट परसेंट के बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड प्राइस पे कंपनी का स्टॉक प्राइस अवेलेबल है। तो यहाँ पे इस कंपनी में भी आप करंट प्राइस पे फ्रेश एंट्री कर सकते हैं और और भी गिरावट होती है कंपनी के स्टॉक प्राइस में तो आप उस गिरावट में बाय ऑन डिप्स भी जरूर कर सकते हैं, क्योंकि ये कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बढ़िया हो सकती है। वीडियो की fourth company water and waste water treatment industry से रिलेट करती है और कंपनी का नाम है जश इंजीनियरिंग लिमिटेड। यह company wide range of equipments offer करती है water intake system, water and waste water pumping station and treatment plants के लिए। और ये company storm water pumping station, water transmission lines, power, steel, cement, paper and pulp, petrochemicals, chemical, fertilizers and other process plant जैसे इंडस्ट्रीज के लिए भी इक्विपमेंट्स का मैन्युफैक्चरिंग करती है। और ये कंपनी एक सिंगल स्टॉप सॉल्यूशंस ऑफर करती है under the one roof top, जिसमें designing, casting, fabrication, assembly and testing जैसे कई सर्विसेज ऑफर करती है। यानी कि excellent and future oriented business model है इस कंपनी का। और ओनली 2613 करोड़ मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप टाइप की कंपनी है। वैल्यूएशन देखा जाए तो स्टॉक भी 37 के अराउंड और इंडस्ट्रियल भी 46 के अराउंड है, यानी कि चीप एंड रीजनेबल वैल्यूएशन पे कंपनी का स्टॉक प्राइस अवेलेबल है। और फंडामेंटल्स भी बहुत ही बढ़िया है। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इतनी छोटी कंपनी होने के बावजूद भी एफ I S और डी I S ने अच्छा अमाउंट के साथ इस कंपनी में इन्वेस्ट किया है। ऑल्सो ग्रोथ परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले थ्री ईयर्स में इस कंपनी का सेल्स ट्वेंटी परसेंट के सी रेट से, प्रॉफिट थर्टी परसेंट के सी रेट से और स्टॉक प्राइस सिक्सटी फाइव परसेंट के सी रेट से इंक्रीज हुआ है। यानी कि अच्छी ग्रोथ हमें इस कंपनी में देखने को मिल रही है। और पीएल स्टेटमेंट को भी अगर हम देखते हैं तो कंपनी के सेल्स में भी year on year excellent growth है। नेट प्रॉफिट में और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी बहुत ही बढ़िया ग्रोथ है, जिन्हें आप स्क्रीन पे जरूर चेकआउट कर सकते हैं। और करंट प्राइस की बात करें तो अभी के टाइम में जश इंजीनियरिंग लिमिटेड का स्टॉक प्राइस two thousand ninety one rupees के अराउंड ट्रेड कर रहा है और आज के दिन ही हमें इस कंपनी के स्टॉक प्राइस में थ्री पॉइंट फाइव सिक्स परसेंट तक की भारी गिरावट देखने को मिली है। और पास्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले एक साल में इस कंपनी ने फोर्टी फाइव परसेंट तक की रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर्ड की है। वहीं पिछले फाइव ईयर्स में one thousand nine hundred forty three percent तक के मल्टीबैगर रिटर्न्स और two thousand five hundred seventy one rupees का इस कंपनी ने ऑल टाइम हाई बनाया था और अपने ऑल टाइम हाई से एटीन परसेंट के डिस्काउंटेड प्राइस में कंपनी का स्टॉक प्राइस अवेलेबल है। और सो वैल्यूएशन भी चीप एंड अट्रैक्टिव है, तो करंट प्राइस पे इस कंपनी में भी फ्रेश एंट्री की जा सकती है। वीडियो की फिफ्थ कंपनी भी water and waste water treatment industry से ऑपरेट करती है और एक मल्टी डिसिप्लिनरी ईपीसी कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। और हम बात कर रहे हैं ईएमएस लिमिटेड के बारे में। ये कंपनी एक स्पेशलाइज्ड कंपनी है जो प्रोवाइड करती है turnkey services in water and waste water collection, treatment and disposal में। और ये company complete single source services offer करती है इंजीनियरिंग एंड डिजाइनिंग से लेकर कंस्ट्रक्शन एंड इंस्टॉलेशन तक water, waste water and domestic waste water treatment facilities के लिए। बहुत ही high demanding and future oriented business model इस कंपनी का और ओनली फोर थाउजेंड 137 करोड़ मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप टाइप की कंपनी है। वैल्यूएशन भी रिजनेबल है, जिसका स्टॉक भी 24 के अराउंड और इंडस्ट्रियल पी भी 24 के अराउंड है और फंडामेंटल्स भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है इस कंपनी के और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने भी अच्छे अमाउंट के साथ इन्वेस्ट किया है, जिसके आप सभी फंडामेंटल स्क्रीन पे जरूर चेकआउट कर सकते हैं। और ग्रोथ परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले थ्री इयर्स में इस कंपनी का सेल्स लगभग 34% के सीएजीआर रेट से प्रॉफिट 27% तक के सीएजीआर रेट से इंक्रीज हुआ है। और पीएल स्टेटमेंट भी देखा जाए तो कंपनी के सेल्स में ईयर ऑन ईयर एक्सेलेंट ग्रोथ है, net profit and operating profit में भी बहुत ही बढ़िया ग्रोथ है। और करंट प्राइस की बात करें तो अभी के टाइम में ईएमएस लिमिटेड का स्टॉक प्राइस seven hundred forty seven rupees के अराउंड ट्रेड कर रहा है और आज के दिन ही हमें इस कंपनी के स्टॉक प्राइस में लगभग 4.37% तक की भारी गिरावट देखने को मिली है। और पास्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले एक साल में इस कंपनी ने 140% तक के मल्टीप्लाई के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर्ड किए हैं। और कंपनी रिसेंटली 22 सितंबर 2023 में ही स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हुई थी। जब से लिस्ट हुई है तब से अपने इन्वेस्टर्स को 179% तक के रिटर्न्स भी डिलीवर्ड कर चुकी है। और 908 रुपीज़ का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से 17% के डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेलेबल है। तो इस कंपनी को भी आप लॉन्ग टर्म के लिए जरूर कंसिडर कर सकते हैं। और और भी गिरावट देखने को मिलती है कंपनी के स्टॉक प्राइस में तो आप हर एक गिरावट में बाय ऑन डिप्स जरूर कर सकते हैं, क्योंकि इस कंपनी का बिजनेस मॉडल फ्यूचर ओरिएंटेड है। वीडियो की सिक्स कंपनी भी रेलवे इंडस्ट्री से रिलेट करती है और ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग एंड सेलिंग करती है freight wagons, passenger coaches, metro train, train electricals, steel casting, specialised equipment and bridges and ships का। और हम बात कर रहे हैं टीटागढ़ रेल सिस्टम्स लिमिटेड के बारे में। बहुत ही हाई डिमांडिंग बिजनेस मॉडल है इस कंपनी का, जहाँ पे ये कंपनी इंडिया की अकेली ऐसी कंपनी है जो वैगन्स एंड कोचेस का मैन्युफैक्चरिंग करती है और जिसमें ये कंपनी लगभग 25 टू 30% तक का मार्केट शेयर एंजॉय करती है वैगन मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री का। और ओनली 14,422 करोड़ मार्केट कैप वाली ये भी एक स्मॉल कैप टाइप की कंपनी है। स्टॉक भी 49 के अराउंड है और इंडस्ट्रियल भी 46 के अराउंड है, यानी कि थोड़ा वैल्यूएशन हमें एक्सपेंसिव देखने को मिल रहा है। और बाकी के फंडामेंटल्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने भी बहुत ही अच्छे अमाउंट के साथ इस कंपनी में इन्वेस्ट किया है। और इसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इस कंपनी का करंट ऑर्डर बुक जो कि बहुत ही बढ़िया है। कंपनी का ऑर्डर बुक है 14,117 करोड़ के अराउंड। तो इस कंपनी का सेकंड ऑर्डर बुक है 13,326 करोड़ के अराउंड, जो कंपनी को जॉइंट वेंचर्स का है, जहां पे इस कंपनी ने वंदे भारत के लिए भेल्स के साथ, वही व्हील सेट के लिए रामकृष्ण फोर्जिंग के साथ ये ऑर्डर बुक मिला है। और इस कंपनी का कंबाइंड ऑर्डर बुक कंपनी के मार्केट कैप से भी ज्यादा है, जिससे हमें एक अंदाजा मिल सकता है कि कंपनी में आने वाले दिनों में हमें कितनी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। लेकिन लास्ट क्वार्टर में कंपनी के रिजल्ट्स उतने खास हमें देखने को नहीं मिले थे और इसी रीजन की वजह से कंपनी के स्टॉक प्राइस में भी हमें फॉलिंग देखने को मिली है। तो इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट प्लान करने से पहले आपको इस कंपनी के रिजल्ट्स का वेट जरूर करना चाहिए, क्योंकि अच्छे डिस्काउंटेड प्राइस पे कंपनी का स्टॉक प्राइस मिल रहा है। लेकिन हो सकता है कि अगर इस कंपनी के इस क्वार्टर के रिजल्ट्स अच्छे नहीं आते हैं तो कंपनी के स्टॉक प्राइस में और भी गिरावट हो सकती है। लेकिन अगर long term point of view से आप देखते हैं तो कंपनी में हमें अच्छी ग्रोथ भी देखने को मिलने वाली है। और करंट प्राइस की बात करें तो अभी के टाइम में इस कंपनी का स्टॉक प्राइस one thousand seventy four rupees के अराउंड ट्रेड कर रहा है और आज के दिन ही हमें इस कंपनी के स्टॉक प्राइस में four point one two percent की भारी गिरावट देखने को मिली है। और पास्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले एक साल में इस कंपनी ने फोर्टी फोर परसेंट तक के रिटर्न्स, वही पिछले फाइव ईयर्स में two thousand four hundred sixty five percent तक के मल्टीबैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर्ड किए हैं। और one thousand eight hundred sixty rupees का इस कंपनी ने ऑल टाइम हाई बनाया था और अपने ऑल टाइम हाई से लगभग फोर्टी वन परसेंट के बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड प्राइस पे कंपनी का स्टॉक प्राइस अवेलेबल है। तो यहाँ से डाउन साइड बहुत ही लिमिटेड है, यहाँ पे करंट प्राइस पे इस कंपनी में फ्रेश एंट्री की जा सकती है, लेकिन आप वेट जरूर कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हमने आपके साथ ऐसे सिक्स स्टॉक्स को डिस्कस किया है जो बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेलेबल है, जिनमें करंट प्राइस पे एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी है। आप इन सभी कंपनीज के ऊपर डीपली स्टडी करके इनमें इन्वेस्टमेंट प्लान जरूर कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे वीडियो सिर्फ और सिर्फ लर्निंग एंड एजुकेशनल पर्पज के लिए है और हमारी तरफ से किसी भी कंपनी में कोई भी बाय और सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। और अगर आज का हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और ऐसे और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। Thanks for watching this video.